नमस्ते दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप इस वीडियो में सुनेंगे avsan maiya ki kahani। अवसान मैया की पूरी पूजा विधि मेरे चैनल पर पहले से अपलोड है। वीडियो के एंड में स्क्रीन पर आपको उस वीडियो की लिंक मिल जाएगी। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। यह जो कहानी है अमीर जेठानी और गरीब देवरानी की है। तो इसमें जो देवरानी रहती है वह बेचारी बहुत ही गरीब रहती है। तो एक दिन अपनी जेठानी से वह कहती है कि दीदी हमारे लिए कोई काम ढूंढ देती तो बहुत अच्छा होता। तो जेठानी कहने लगी, अब हम तुम्हारे लिए काम कहाँ ढूंढेंगे, तुम हमारे घर पर ही आया करो और हमारा सारा काम कर दिया करो और हम तुम्हें कुछ दे दिया करेंगे। तो देवरानी कहने लगी, ठीक है दीदी, कल से हम आ जाएंगे। तो अगले दिन से वह आने लगी और आकर घर का सारा काम करती और जब जाने को होती तो जेठानी घर का बचा हुआ सारा खाना उठाकर उसको दे देती। जब वह खाना घर लेकर जाती तो बच्चे उसके हाथ से छीनने लगते और खाना खाकर कहते कि बड़ी मम्मी का खाना तो बहुत अच्छा है। गरीबी बहुत थी तो उनके यहाँ इस तरह का खाना नहीं बनता था। इस तरह से देवरानी हर रोज़ जाती और कुछ न कुछ खाने का सामान लेकर आती थी। अब जेठानी के मन में एक दिन अवसान माता की पूजा करने का विचार हुआ तो वह देवरानी से कहने लगी कि कल तुम जल्दी आ जाना और चौका बर्तन करके खुद ही चली जाना। उसके बाद जेठानी अपने पड़ोस में जाकर औरतों को निमंत्रण दे आई। सुबह हुई और देवरानी ने जल्दी आकर सारा काम कर लिया। उसके बाद जेठानी ने उससे कहा, अगर सारा काम हो गया हो तो तुम घर चली जाओ। तो वह वापस चली गई। अब जेठानी के घर बहुत विधि विधान से अवसान माता की पूजन सामग्री लेकर पूजा हुई। अवसान माता की कहानी और उसके साथ साथ अवसान माता के गीत गाए गए और फिर अंत में अवसान माता की आरती हुई। अब कुछ दिनों बाद यह बात देवरानी के बच्चों को पता चली तो वह माँ से बोले, मम्मी, बड़ी मम्मी ने आपको क्यों नहीं बुलाया था? तो देवरानी कहने लगी कि बेटा वह बड़े लोग हैं, बड़े लोगों को बुलाएंगे कि हम जैसे गरीब लोगों को बुलाएंगे। तो फिर उनके बच्चे जिद करने लगे कि माँ, इस गुरुवार को आपको भी अवसान माता की दुरदुरिया करनी है। तो वह कहने लगी कि बेटा हम कहाँ कर पाएंगे, उस पूजा के लिए हमारे पास कोई सामान भी नहीं है। तो वह जिद करने लगे। अब बच्चों की जिद तो सबको पता है। तो वह कहने लगी कि अच्छा ठीक है। गुरुवार का दिन आया, उससे पहले वह शाम को जाकर ही सात सुहागिनों को नेवता दे आई और वह सब औरतें सोच रही हैं कि इसके पास तो कुछ भी नहीं है, यह कैसे करेगी दुरदुरिया पूजा। अब सुबह हुई और देवरानी को जहाँ पूजा करनी थी वहाँ की उसने साफ सफाई की और दुरदुरिया पूजा का कोई सामान तो था ही नहीं, फिर भी सब अच्छे से करके आसन सबके लिए लगा दिया और बीच में अवसान माता जी का आसन लगाकर एक बड़ी सी डलिया से ढक दिया। अब कुछ देर बाद जब सारी सुहागिनें आईं तो सभी को माता जी के पास बैठ जाने के लिए कहा और कहा कि दीदी, आप लोग पूजा की तैयारी करिए, हम कुछ बना रहे हैं, आ रहे हैं। तब वह तो जानती ही थी कि वहाँ पर कुछ भी नहीं है। तब उनमें जो श्रेष्ठ सुहागिन थी उसने डलिया हटाई तो उसको वहाँ पर पूजा का सारा सामान मिला और सब लोग व्यवस्था करने लगे। और जब वह किचन से निकल कर आई तो वह अवसान माता का चमत्कार देखकर दंग रह गई। अब वह लोगों से बताए भी तो क्या बताएगी, लोग कहेंगे कि कोई व्यवस्था ही नहीं, हमको फिर भी बुला लिया। फिर अवसान माता की पूजा खूब विधि विधान से हुई और वह सुहागिनों की खूब सेवा करके उनको विदा करने लगी। सुहागिनें जाते जाते बात करते हुए जा रही थीं कि वह तो अपनी जेठानी से बहुत ज़्यादा व्यवस्था करके बैठी थी। यह बात जेठानी के कान में पड़ गई। अब दूसरे दिन जब देवरानी गई जेठानी के घर काम करने के लिए, तब जेठानी खूब नाराज़ हो गई और वह कहने लगी कि मेरे घर से चोरी करके ले गई थी, इसीलिए तुमने सारे सामान की व्यवस्था करके इतनी विधि विधान से पूजा करवाई है। तब वह कहने लगी कि नहीं दीदी, हमने ऐसा कुछ नहीं किया था, यह सब दुरदुरिया माता का चमत्कार है। तो जेठानी ने इस बात पर बहुत बहस की और वह कहने लगी कि चलो कल हम फिर से पूजा करेंगे, जैसे आपने कोई सामान नहीं मंगाया था वैसे हम भी नहीं मंगाते हैं। देखे माता का चमत्कार मेरे ऊपर भी होता है कि केवल तुम्हारे ऊपर ही हुआ है। अब सुबह भी हुई, उसने सारी औरतों को निमंत्रित कर दिया और जिस तरह से देवरानी ने सब कुछ व्यवस्थित करके शिखोले से यानी कि डलिया से ढक दिया था, उसी तरह से उसने भी ढक दिया। अब जब सुहागिनें पूजा के लिए आई तो जेठानी कहने लगी कि दीदी, वहीं शिखोले के नीचे सारा सामान रखा है, आप लोग व्यवस्था कर लीजिए, तब तक मैं किचन से आती हूँ। तो जब उनमें से एक सुहागन ने शिखोले यानी डलिया को उठाया तो उसमें से बहुत प्रकार के जानवर, सांप, बिच्छू आदि उसमें से निकलने लगे और सब औरतें अपनी जान बचाकर किसी तरह से वहाँ से भाग गईं। सब औरतें जेठानी को खूब बोलने लगी कि आपने ऐसा क्यों किया, हम सब सुबह से भूखे प्यासे पूजा के लिए पड़े हैं और आप ऐसा कर रही हो। अब जेठानी ने देवरानी को बुलाया और कहा कि मेरे यहाँ तो ऐसे हुआ, तुम्हारे यहाँ कैसे अलग हुआ। तो बेचारी देवरानी बोलने लगी कि दीदी, आपको तो माँ ने सब कुछ दिया है, आपको इस तरह नहीं करना चाहिए, मेरे पास कुछ नहीं था तो माँ ने अपनी कृपा मुझ पर बरसाई थी, आपके पास सब कुछ है फिर भी आपने इस तरह से किया, इसलिए दीदी आपको माता जी से माफ़ी मांगनी चाहिए और उनसे कहना चाहिए कि माँ हमको क्षमा कर दीजिए, हम फिर से पूरे विधि विधान से दुरदुरिया की पूजा करेंगे। Avsan maiya ki kahani यहीं समाप्त हुई। इस कहानी से हमको यह शिक्षा लेनी चाहिए कि कभी दूसरे की धन दौलत देखकर ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए। अगर आपको भगवान ने सब कुछ दिया है तो गरीबों की भी सहायता करनी चाहिए, उनका सहारा बनना चाहिए। यह नहीं कि आप सहारा भी ना बनो, अगर कोई गरीब थोड़ा ऊपर उठ रहा हो तो उसके लिए आप समस्या बनकर खड़े हो जाओ।
क्योंकि भगवान उन्हीं का साथ देते हैं जिनको ज़रूरत होती है। बोलो अवसान मैया की जय। दोस्तों, वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह के और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
दोस्तों, इस वीडियो को आप दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि वह भी इस कथा का लाभ उठा सकें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय माता दी।